कि हैपी मोरेंग और फ्यू आंप प्रोफेसर अनंद कुमार दास आज मैंने फिर से बहुत एच्छा टॉपिक लिया बहुत ही कॉमेंट टॉपिक आज दो सालों से हम सब लोग जहल रहे हैं इसको फैक्ट्स या मित मित का मतलब होता है सिंपल भासा में मानो या ना मानो लोगों को पढ़ाया है मेरा फर्ज बनता है उन सब को ये मैसेस पहुचाने का पोरोना एंड ओमिक्रों से रिलेटेड कि अगर आप लोगों का नाम इन साथ लोगों के नाम अगर आप देख रहे हैं सास्त्रों के हिसाफ सी जो सेवन लोग हैं देख जिनका नाम यहां लि सकते हैं अमरता का परदान प्राप्त है इसलिए मैं अज़ बताना चाहता हूं आप लोगों की जरूरी सुचना का रूप में कि अगर कोरोना और ओमिक्रों से बचना है और अगर आपका नाम यह सेवन लोगों के नाम से नहीं मिलता जुलता है क्योंकि सास्त्रों के साफस क्या होगा यह कहना मुश्किल है क्योंकि जो चीज़ मैंमेड होता है मनुस्ति के दोरा कोई चीज़ फिलाया गया हूं इंटेंस्टनली है छनत उससे बचने का उपाई सिर्मनुस्ति कर सकता है उसके लिए आपको तीन काम करना है कि पार्पिया मास्क पेन है पहला नमबर किरपिया से निटाइजर का यूज करें और किरपिया समाजिक दूरी बनाया रखें आपको सिर्फ इतना एक जी सोचना है as an individual, as a student, as a teacher, trainer, faculty, executives, managers, आप जिस भी age group में हो कि जितने भी vaccine का हमारे देश में हमारे देश के बाहर बना है या बनाया गिया है सबको कम से कम 10 साल लगता है अब करोना का vaccine आट मैने में बनकर तैयार हो गया आप बस इसी से अंदाजा से आपको लगाना है कि ये क्या है ये facts है ये myths है मानो ये ना मानो फिर से में repeat कर दूँ कि हमें अमरत्व का परदान प्राप नहीं है हम immortal नहीं है सिर्फ इन 7 लगों को ये प्राप अगर आपके नाम इस सुची में नहीं है सास्तरों के इसाफ से तो आपको ये 3 चीज़ों को follow करना है अपने जीवन को बचाने के लिए अपने परिवार को जीवन को बचाने के लिए अगर मेरी बात समझ में आए मेरी वीडियो पसंद आया तो सबस्क्राइब जरूर करो लाइक करो फारवर्ट करो शेयर करो सब के साथ सब्सक्राइब कर सब को पता रहे कि मैंने क्या बताने की कोसिस किया है थैंकू सो माच मैं गाड ब्लेस यू पुए फूब बहाब बहाब बिल्सक्राइब गिन्स